दोस्तों अंकुरी मुंफली मुंगदाल चना हमारी बोडी के लिए प्रोटीन का बहुती बड़ा स्त्रोत है लेकिन 90% लोग नहीं जानते कि इसको कब और कैसे खाना है जिसकी वज़े से हमारी बोडी ताकतवर होने की बजाए उल्टा कमजोर हो जाती है तो आज मैं आपको बता दो कि आप इसको कब और कैसे खाएं और एक स्ट्रोंग बोडी बनाएं दोस्तों आर्मी की त्यारी करने वाले हो जिम जाने वाले या फिर कोई भी स्पोर्ट्समेन अगर आप लोग वर्काउट से पहले अंकुरीत मूंगदल मूंगफली चना जो की एक हाई प्रोटीन फूड है इसको खाते हो तो आपके पेट में दर्द हो सकता है तो जो लोग इसको खाने वाले हैं वर्काउट से पहले इसको बंद कर दें आप इसकी जिंगे पर अगर ज़्यादा आपको रनिंग करनी है तो आप कोई भी संत्रा या मौसमी कोई रस्दार फूर्ट खा सकते हो जो लोग स्पोर्ट्स करने वाले हैं या फिर जिम जाने वाले हैं वो कोई भी बनाना या एपल खा करके आप वर्काउट कर सकते हो जिसकी वज़े से आपके पेट में दर्द नहीं होगा दोस्तों मैं बहुत लोगों को देखता हूँ जैसे ही वो वर्काउट फिनिस करते हैं तो वहीं पर अंकुरित मूंगदाल मूंगफली चना ख और आप सोचते होगी मैंने इसको खा लिया है मेरी बोड़ी स्ट्रॉंग हो जाएगी बट यहां पर उल्टा है वहां पर आपकी बोड़ी 2-5 गंटे के बाद रिकाउट होती है और आपकी बोड़ी के जो छोटे-शोटे सैल है वो कोशीकाई है वो टूट जाती है और जि जैसे आप उसको खाते हो तो तुरूंत आपकी बोड़ी को आदे घंटे के अंदर रिकौर करते हैं इसको खाने के बाद आप कोई भी बनाना या एपल खा सकते हो जो कि आपकी बोड़ी को दो से धाई घंटे तक आपकी बोड़ी को रिकौर करके रखते हैं और इसी तरह से जैसे आपने रसदार फूट खाया, कोई भी आप संत्रा या मुस्वमी खाने के बाद आप एपल या अपनाना खा सकते हो, अगर आप इसी तरह से खाते हो, यह आपकी बोड़ी को 2-5 घंटे तक रिकवरी देते हैं, और इसी के तुरंट बाद आप अंकुरित मुंगदाल, मुंगफिली चना जो ले करके आए हो, उसको खा सकते हो, अगर आप इस तरह से उसको खाओगे तो वह भी आपको बैक टू बैक 2-5 घंटे के बाद आपकी बोड़ी को भरपूर मातरा में प्रोटीन देगा, अगर आप पूरा डाइट इसी तरह से फोलो करते हो तो आप एक हेल्थी और स्ट्रोंग बोड़ी बना सकते हो, दोस्तो हाड़ वर्काउट करो, हेल्थी डाइट लो और एक नेच्रूल और स्ट्रोंग बोड़ी तयार करो, जो की लाइफ टाइम तक आपका साथ देगी, मिलते नेक्स्ट वीडियो के अंदर, थेंक्यू जैहिन, जैवर्थ!